यात्रियों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं देने और ट्रेनों को अत्याधुनिक बनाने के लिए रेलवे लगातार काम कर रहा है। अहमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का निर्माण में भी तेज़ी से काम चल रहा है और vande bharat जैसी ट्रेनों का भी लुत्फ यात्री उठा रहे हैं। नई दिल्ली से कटरा और नई दिल्ली से वाराणसी तक vande bharat ट्रेनें दौड़ रही हैं। अब एक नए रूट पर Vande Bharat semi high speed train दौड़ाई जाएगी। महाराष्ट्र को जल्दी ही पांचवी vande bharat express train मिल सकती है। राज्य में पहले से ही चार vande bharat express ट्रेनें चल रही हैं। इसकी जानकारी महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य निरंजन डावखरे द्वारा साझा की गई। महाराष्ट्र के विधायकों के प्रतिनिधिमंडल ने केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राव साहब दानवे से मुलाकात की। इस बैठक में केंद्रीय मंत्री ने समूह को बताया कि मुंबई और गोवा के बीच vande bharat express train चलाई जाएगी। दानवे ने कहा कि यह एक्सप्रेस ट्रेन मुंबई शिरडी और मुंबई सोलापुर मार्गों पर हाल ही में शुरू की गई ट्रेनों की तर्ज पर मुंबई और गोवा के बीच संचालित की जाएगी। आपको बता दें कि हाल ही में पिछले महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक साथ दो vande bharat express ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई थी। यह दोनों ट्रेनें महाराष्ट्र के खाते में ही गई थीं। यह ट्रेनें मुंबई से साईनगर शिरडी और सोलापुर के लिए चलाई गई थी। इसके साथ ही देश में vande bharat express ट्रेनों की संख्या 10 पहुंच गई थी। महाराष्ट्र में पहले से ही दो vande bharat express ट्रेनें चल रही थी। इनमें से एक ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद और दूसरी नागपुर से बिलासपुर के लिए चल रही थी। इस तरह राज्य में vande bharat express ट्रेनों की संख्या चार पहुंच गई थी। हालांकि देश में कई राज्य ऐसे भी हैं जहां अभी तक एक भी vande bharat express ट्रेनें नहीं चलाई गई हैं। इनमें बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, केरल, पूर्वोत्तर और उड़ीसा शामिल हैं। पंजाब और हरियाणा को भी अब तक vande bharat express train की सौगात नहीं मिली है। हालांकि दिल्ली से कटरा और हिमाचल जाने वाली vande bharat express ट्रेनें इन राज्यों से गुजरती हैं। पंजाब सरकार ने दिल्ली से अमृतसर और भटिंडा के लिए vande bharat express train चलाने की मांग की है। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी सबसे ज़्यादा vande bharat express ट्रेनें दिल्ली और मुंबई के पास ही हैं। मौजूदा समय में इस समय मुंबई को सबसे ज़्यादा vande bharat express ट्रेनें कनेक्ट करती हैं। इनमें गांधीनगर कैपिटल, मुंबई सेंट्रल, मुंबई और शिरडी और मुंबई सोलापुर vande bharat express ट्रेनें शामिल हैं। अब अगर गोवा मुंबई रूट पर vande bharat express train शुरू हो जाएगी तो इसके बाद मुंबई के पास दिल्ली से भी ज़्यादा vande bharat express ट्रेनें हो जाएंगी। फिलहाल दिल्ली से नई दिल्ली वाराणसी, नई दिल्ली श्री माता वैष्णो देवी कटरा और नई दिल्ली अम्ब अंदौरा vande bharat express ट्रेनें चल रही हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में 13 मार्च 2023 को vande bharat express train को पहली बार किसी महिला लोको पायलट ने चलाया। भारत की सुरेखा यादव ने यह शानदार उपलब्धि अपने नाम हासिल की। सुरेखा इससे पहले एशिया की पहली महिला लोको पायलट का तमगा भी अपने नाम कर चुकी हैं। देश की में तैयार की गई पहली semi high speed express train को सुरेखा यादव ने 13 मार्च 2023 को मुंबई के Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station से सोलापुर स्टेशन के बीच चलाया।
सेंट्रल रेलवे के सीपीआरओ शिवाजी सातुर ने बताया कि पायलट सुरेखा यादव अपनी तयशुदा ड्यूटी के दौरान अब नियमित vande bharat express train को चलाएंगी। सुरेखा यादव को मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस के प्लेटफॉर्म नंबर एट पर सम्मानित किया गया। नीले और सफ़ेद रंग की देश में सबसे तेज रफ्तार से चलने वाली vande bharat express train को ड्राइव करने का मौका देने के लिए पायलट सुरेखा यादव ने रेलवे के सीनियर ऑफिसर के प्रति आभार व्यक्त किया। सोमवार को ट्रेन सोलापुर से छह बजकर पाँच मिनट पर रवाना हुई और अपने गंतव्य से पाँच मिनट पहले यानी साढ़े बारह बजे सीएसएमटी पहुंच गई। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भी रेल चलाने वाली देश की पहली पायलट सुरेखा यादव को बधाई दी और नारी शक्ति की सराहना की। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए ट्वीट में कहा कि vande bharat नारी शक्ति द्वारा संचालित यानी vande bharat express train अब महिला पायलट की अगुवाई में रेल की पटरियों पर दौड़ रही है।